हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं कक्षा नौवीं का अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर विषय विज्ञान कक्षा नौ। तो देखिए दोस्तों, इस वीडियो में बने रहिए बिल्कुल लास्ट तक, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपके लिए दिखाने वाले हैं जो कक्षा नौवीं का ये विषय विज्ञान का पेपर है, इसे हम आपके लिए हल करके बताएंगे। तो देखिए, वीडियो शुरू करें उससे पहले हमारा आपसे एक रिक्वेस्ट निवेदन है, अगर आप लोगों ने इस YouTube channel technical Ravi artist को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिए लाइक। चलिए तो दोस्तों, अब जो कक्षा विज्ञान, कक्षा नौवीं का जो विज्ञान का पेपर है, अब हम इसे हल करके बताते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें जो सबसे फर्स्ट नंबर पर आते हैं वो है सही विकल्प। तो देखिए, इस पहले विकल्प में दिया हुआ है एसआई पद्धति में बल का मात्रक है। तो देखिए, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा दूसरे नंबर का न्यूटन, या क्या होगा, न्यूटन। तो देखिए दोस्तों, इसके बाद जो दूसरे नंबर का विकल्प आता है जिसमें दिया गया है गति का प्रथम नियम है, तो इसका सही आंसर होगा फर्स्ट नंबर का, जो है v बराबर u प्लस ए टी। और इसके बाद आता है कुछ विकल्प नंबर तीन जिसमें दिया गया है प्रकाश संश्लेषण की क्षमता होती है। तो देखिए दोस्तों, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा दूसरे नंबर का, किसमें, हरे पौधों में। और दोस्तों इसके बाद आता है चौथे नंबर का, इसमें दिया गया है द्विनाम पद्धति के जन्मदाता हैं। तो देखिए, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा फर्स्ट नंबर का कैरोलस लीनियस। और इसके बाद आता है विकल्प नंबर पाँच जिसमें आप लोग देख सकते हो दिया गया है तंत्रिका कोशिका को कहते हैं। तो देखिए, इसका भी सही आंसर होगा फर्स्ट नंबर का न्यूरॉन। तो देखिए दोस्तों, ये हमारे सही विकल्प हो गए हैं। और इसके बाद आते हैं दोस्तों सही गलत, यानी सत्य असत्य सही गलत। तो देखिए दोस्तों, हमारे सही विकल्प में दिया, सही गलत में दिया गया है रुधिर एक संयोजी, रुधिर एक संयोजी ऊतक है। तो देखिए, इसका जो सही आंसर होगा वो है सत्य। और इसके बाद आता है सही गलत मतलब दूसरा। तो देखिए, जिसमें दिया गया है प्लाज्मा झिल्ली को कणात्मक पराग झिल्ली कहते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसका भी आंसर सही होगा। और इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर तीसरा जिसमें दिया गया है इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की संख्या बराबर नहीं होती है। तो देखिए दोस्तों, ये भी बिल्कुल सही है। और जो सही गलत है वो है तीसरे नंबर का, जिसमें दिया गया है इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की संख्या बराबर नहीं होती है। तो देखिए तो हम अब इसके बाद चौथे नंबर का आता है जिसमें है रॉबर्ट बॉयल ने तत्वों की खोज की थी। तो देखिए दोस्तों, ये भी बिल्कुल सही होगा। और इसके बाद आता है पाँचवें नंबर का जो सत्य असत्य है, जिसमें दिया गया है ठोस का आकार तथा आयतन निश्चित होता है। तो देखिए दोस्तों, ये गलत होगा, क्योंकि दोस्तों जो ठोस होता है उसका आयतन आयतन निश्चित नहीं होता है। देख, आपने देखा होगा उदाहरण के तौर पर आप किसी पत्थरे को ले सकते हैं, तो ये जो कि कोई छोटा होता है कोई बड़ा होता है। तो देखिए दोस्तों ये बिल्कुल गलत है। तो देखिए दोस्तों ये हुए हमारे सत्य असत्य, और सत्य असत्य के बाद आती हैं जोड़ी। तो देखिए आप लोग जोड़ी देख सकते हो। तो देखिए इसमें जो पहली दो जोड़ी दी गई है जो है नेफ्थलीन, तो देखिए इसका मिलान होगा सीधे पाँचवें नंबर पर उदासीन। और इसके बाद जो आता है दूसरे नंबर की जोड़ी जिसमें दिया गया है परमाणु, तो देखिए परमाणु आवेशित होते हैं तो आप सभी लोग जानते ही होंगे, तो इसकी हम आवेशित में कर देंगे। और इसके बाद जो तीसरे नंबर की जोड़ी आती है इसमें है आयन, तो तो देखिए आयन की जो सही जोड़ी है वो होगी फर्स्ट नंबर पर, यानी पादप ऊतक। तो देखिए इसके बाद आता है विभज्योतक, तो इसकी जो सही जोड़ी होगी वो होगी तीसरे नंबर में ऊर्ध्वपातक, और अब्बर की लास्ट में पाँचवें नंबर की जोड़ी तो इसकी होगी जिम्नोस्पर्म, इसकी होगी नग्न बीज। तो देखिए दोस्तों ये हमारी हुई सही जोड़ी। और सही जोड़ी के बाद आते हैं रिक्त स्थान। देखिए इसमें हमें रिक्त स्थान की पूर्ति करना है, तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें है पहला दिया गया है पृथ्वी सभी वस्तुओं को खाली स्थान बल द्वारा आकर्षित करती है। तो देखिए इसमें तो आप लोग सभी जानते होंगे गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा। क्या होगा? गुरुत्वाकर्षण, ठीक है। और इसके बाद जो दूसरी सही दूसरा विकल्प दूसरा खाली स्थान है जो है वस्तु की प्रारंभिक व अंतिम स्थिति के बीच न्यूनतम दूरी को कह को वस्तु का खाली स्थान कहते हैं। क्या है? वस्तु की प्रारंभिक व अंतिम स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को वस्तु का खाली स्थान कहते हैं। तो देखिए इसका सही आंसर होगा विस्थापन। क्या होगा? विस्थापन, विस्थापन। और इसके बाद आता है द्विमान पद्धति में पहला नाम जीन्स और दूसरा नाम खाली स्थान होता है। तो देखिए इसका नाम होगा, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा
प्रजाति। क्या होगा? प्रजाति।
तो देखिए दोस्तों इसके बाद आता है हमारा चौथे नंबर का रिक्त स्थान, जिसमें दिया गया है ऊतक खाली स्थान का समूह है। तो इसमें होगा कोशिकाएं। क्या होगा? कोशिकाएं। और इसके बाद आता है पाँचवें नंबर का, जिसमें दिया गया है पादप कोशिकाओं में कोशिका झिल्ली के चारों ओर एक खाली स्थान होती है। तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा बाहरी परत। क्या होगा? बाहरी परत।
और दोस्तों इसके बाद आते हैं, देखिए एक शब्द में उत्तर, ये हमारे रिक्त स्थान पूरे हो गए हैं। इसके बाद आता है क्या, एक शब्द में उत्तर। तो देखिए इसमें है आत्मघाती थैली किसे कहते हैं। तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा लाइसोसोम। क्या होगा? लाइसोसोम। ठीक है, और इसके बाद आता है जो दूसरे नंबर का सही, दूसरे नंबर का एक शब्द में क्वेश्चन आंसर है, इसमें है पादक ऊतक कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा दो प्रकार के होते हैं, कौन-कौन, विभयोजक और स्थायी। और इसके बाद आता है तीसरे नंबर का, जिसमें है चाल का सूत्र होता है। तो देखिए चाल का सूत्र किलोमीटर बटा घंटा होता है। और इसके बाद आता है चौथे नंबर का एक शब्द में उत्तर, जिसमें दिया गया है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के आवेश में क्या अंतर होता है। तो देखिए इसमें जो अंतर होता है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन में क्या अंतर होता है। तो देखिए दोस्तों
इसमें द्रव्यमान का अंतर होता है।
और अब बचा है देखिए एक शब्द में उत्तर का लास्ट क्वेश्चन, जिसमें दिया गया है प्रकाश संश्लेषण के लिए किस गैस की आवश्यकता होती है। तो देखिए दोस्तों ये तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, आप सभी लोग जानते हो कि कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत होती है प्रकाश संश्लेषण में। तो देखिए दोस्तों ये हमारे विज्ञान के एक शब्द में उत्तर यानी एक से एक से पाँच तक के क्वेश्चन पूरे हो गए हैं। और दोस्तों यदि आप लोग चाहते हैं कि ये जो छः से बाकी अन्य क्वेश्चन हैं, छः से अठारह नंबर तक के क्वेश्चन यदि मैं आपके लिए हल करके बताऊं तो हमारी कम्युनिटी में एक क्वेश्चन दिया गया है, उस पर हमें टिक करके ज़रूर बताएं। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में कर दें शेयर।